क्या शुगर 200 नॉर्मल है या नहीं है? शुगर 250 होगी आपकी, वो भी नॉर्मल है या नहीं है? 280 आपकी शुगर रैंडम आ गई है तो क्या ये बढ़ी हुई है, या 270 शुगर है, क्या ये हाई है? इसको समझने के लिए आपको मेरी सिंपल सी बात समझनी है। आपने खाना खा लिया है, खाना खाने के एक से तीन घंटे अंदर आपकी शुगर 200 आ जाए, 250 आ जाए, 280 आ जाए। रैंडम शुगर होता है कि खाना खाने के बाद की हुई शुगर की जांच को हम रैंडम बोलते हैं। आपको शुगर 270 आ जाए, 200 आए, 250 आए, 280 रैंडम आए, 270 आए, खाना खाने के एक से तीन घंटे बाद, तो ये सारी sugar normal है, ये बढ़ी हुई नहीं है, ना ही कहीं पे इसके लिए कोई दवा की आपको ज़रूरत है। क्योंकि आपको पता होना चाहिए जब भी आप खाना कोई खाते हैं तो जैसे भी वो खाना आपका एक से तीन घंटे में आंत तक पहुंचता है, इंटेस्टाइन आंतड़ियों में पहुंचता है, तो वहां पे जाके आपके खाने से बहुत सारी शुगर निकलती है। तो वो शुगर अगर आपने जैसे आलू ज़्यादा खा लिया उसके अंदर बहुत ज़्यादा शुगर होती है, वाइट राइस है जो सफ़ेद चावल है वो ज़्यादा खा लिया उसके अंदर बहुत शुगर है, कोई मीठे वाली चीज़ खाई थी, आइसक्रीम्स, कोई स्वीट्स खाए थे आपने, तो आपकी sugar 500 तक भी जा सकती है। अगर तीन घंटे से पाँच से छः घंटे तक का जो पीरियड है, आपने कोई भी चीज़ खाई थी उसके तीन घंटे बाद से लेके जो सात घंटे तक के जो चार घंटे है बीच के, अगर इसके दौरान आपकी शुगर ढाई सौ, तीन सौ, दो सौ अस्सी, दो सौ सत्तर आती है तो ये हाई है। अगर खाना खाने के तीन घंटे तक आती है तो ये नॉर्मल है, क्योंकि तीन घंटे तक आपका जो शरीर है कंट्रोल करने वाला जो शुगर को काम शुरू कर देता है। अगर तीन से सात घंटे तक भी ये बढ़ी रहती है तो इसका मतलब आपका शरीर शुगर को कंट्रोल करना छोड़ चुका है, तो ये हाई रेंज में है। अगर तीन घंटे खाना खाने के बाद हुए हैं आपको शुगर ढाई सौ, तीन सौ आ रही है, दो सौ अस्सी आ रही है रैंडम, तो ये बिल्कुल नॉर्मल है, आपको किसी इलाज की ज़रूरत नहीं है। खाना खाने के पहले या खाना आपने रात को खाया था, सुबह उठते ही टेस्ट करवाया है, तब अगर आपकी शुगर 200 आती है, 250 आती है तो ये नॉर्मल नहीं है बिल्कुल भी, या 280 आती है, 270 है, ये बिल्कुल नॉर्मल नहीं है। आपको अपने खाने पीने में सुधार करने की ज़रूरत है। ये इतनी भी नहीं गड़बड़ हुई है, अगर खाली पेट किसी दिन आपको आ गई है कि आपको एकदम से कुछ हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। ये कंट्रोल बिल्कुल ठीक हो सकती हैं। ठीक होने के ऊपर बहुत सारी वीडियोज़ हैं मेरे चैनल के ऊपर, आप सारी देख सकते हैं। जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें। होप है आपको अपने सवालों का जवाब मिल गया होगा। बहुत बहुत शुक्रिया।